तो बजट निराशाजनक हमको दिखता है। राज्य के दर्जा की मांग, इस पर वित्त मंत्री जी ध्यान देंगी, लेकिन इस बजट में उस, इस मांग को अनसुना कर दिया गया। इस
किस तरह से देखते हैं, क्या मानते हैं आप?
देखिए, देश में जहाँ विकसित राज्य हैं, वहीं पिछड़े राज्य भी हैं, जिसमें Bihar का नाम पिछड़े राज्यों में आता है। तो विकसित राज्यों को यदि ध्यान में रखा जाए तो उसके हिसाब से बजट प्रशंसनीय है, ऐतिहासिक है। बहुत अच्छे अच्छे काम करने की घोषणा उसमें हुई है। लेकिन जब हम Bihar की नज़र से देखते हैं तो बजट निराशाजनक हमको दिखता है, क्योंकि Bihar को कुछ विशेष मदद की ज़रूरत है। लगातार माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार काम कर रही है, Bihar आगे बढ़ भी रहा है, हर सेक्टर में आगे बढ़ रहा है, लेकिन अन्य राज्यों के मुकाबले जो विकसित राज्य हैं उनके मुकाबले हम अभी तक नहीं पहुंच पाए हैं। और वहां तक पहुंचने का एक ही फार्मूला है कि Bihar पर विशेष ध्यान दिया जाए। हम उम्मीद कर रहे थे कि हमारी जो मांग है विशेष राज्य के दर्जा की मांग, इस पर वित्त मंत्री जी ध्यान देंगी, लेकिन इस बजट में उस, इस मांग को अनसुना कर दिया गया। इसलिए हम Bihar की दृष्टि से इस बजट को निराशाजनक मानते हैं।
आप लोग अभियान भी चला रहे थे लगातार।
अभियान तो हमारा चल रहा है विशेष राज्य के दर्जा की मांग को लेकर, और जब तक यह मांग पूरी नहीं होगी तब तक हमारा अभियान जारी रहेगा। लेकिन इस बार हम उम्मीद करते थे कि शायद, अ, ब-, केंद्र की सरकार इस मांग पर ध्यान देगी। Bihar के पिछड़ेपन को दूर किए बिना देश पूरा विकसित नहीं हो सकता है, यह बात प्रधानमंत्री जी भी बोलते रहे हैं। तो इसलिए हम लोग उम्मीद करते थे, लेकिन उम्मीद पर पानी फिरा। इसलिए हम बोल रहे हैं कि निराशाजनक बजट Bihar की दृष्टि से है।
डबल इंजन के सरकार में ट्रबल आखिर कहाँ आ रहा है?
नहीं, देखिए, हम लोग तो लगातार मांग उठा रहे हैं और Bihar के लोग भी लगातार इस मांग के साथ हैं, और सिर्फ हमारी पार्टी नहीं, इस मांग के समर्थन में तो समय-समय पर सभी राजनीतिक दल के लोगों ने समर्थन किया है। तो यह मांग अब किसी पार्टी विशेष की नहीं है, Bihar की जनता की मांग है। तो इस दृष्टि से हम मांग कर रहे हैं। बाकी क्या कठिनाई है, नहीं कठिनाई है, अब यह मेरा विषय नहीं है, लेकिन अगर कोई कठिनाई भी हो तो भारत सरकार, अ, पूरी ताकत के साथ प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जब काम कर रही है तो उसके सामने कोई कठिनाई हो ऐसा मुझको नहीं लगता है। अगर कुछ कठिनाई है तो उनको दूर करना चाहिए और Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देना चाहिए।